यति नरसिंहानंद स्वामी बैठे अनशन पर, दिल्ली से BHES अध्यक्ष आर एस बाली पहुंचे हरिद्वार समर्थन में। नमस्कार, UFT लाइव में आपके साथ मैं हूं सिमरन कौर। हरिद्वार में हुई धर्म संसद भड़काऊ भाषण में गिरफ्तार हुए वसीम रिजवी उर्फ जितेंद्र नारायण सिंह त्यागी को छोड़ने की मांग को लेकर स्वामी यति नरसिंहानंद सरस्वती गुरुवार की शाम को हरिद्वार के सर्वानंद घाट पर धरने पर बैठ गए थे और अनशन शुरू कर दिया था। उत्तर प्रदेश शिया वक्फ बोर्ड के पूर्व चेयरमैन वसीम रिजवी उर्फ जितेंद्र नारायण सिंह त्यागी की गिरफ्तारी के विरोध में गाजियाबाद के डासना स्थित देवी मंदिर के महंत एवं जूना अखाड़े के महामंडलेश्वर स्वामी यति नरसिंहानंद का अनशन शनिवार को भी जारी रहा। उनका कहना है कि त्यागी के रिहा होने तक वे अन्न जल ग्रहण नहीं करेंगे। इससे पहले शुक्रवार को सिटी मजिस्ट्रेट और सीओ सिटी उनको मनाने के लिए पहुंचे, लेकिन वे नहीं माने। उत्तरी हरिद्वार के खड़खड़ी में 17 से 19 दिसंबर तक आयोजित धर्म संसद में भड़काऊ भाषण देने के मामले में गिरफ्तार किए गए वसीम रिजवी उर्फ जितेंद्र नारायण सिंह त्यागी को छोड़ने की मांग को लेकर स्वामी यति नरसिंहानंद सरस्वती गुरुवार की शाम को सर्वानंद घाट पर धरने पर बैठ गए थे और अनशन शुरू कर दिया था। शुक्रवार की सुबह दिन भर पुलिस फोर्स धरना स्थल पर डटी रही। वहीं शाम के समय सिटी मजिस्ट्रेट अवधेश सिंह और सीओ सिटी शेखर सुयाल ने उनसे मुलाकात की। इसी विवाद के चलते आज दिल्ली से भारतीय हिंदू एकता संगठन के अध्यक्ष आर एस बाली स्वामी जी का समर्थन करने के लिए हरिद्वार पहुंचे, जहां पर उन्होंने कहा कि स्वामी जी हमारे गुरु हैं और उनके ऊपर कोई भी आंच आई तो हम उनके साथ खड़े हुए हैं। उन्होंने ये भी कहा कि जब तक वसीम रिजवी उर्फ जितेंद्र नारायण त्यागी को रिहा नहीं किया जाएगा, हम भी स्वामी जी के साथ धरने पर बैठे रहेंगे, पर स्वामी यति नरसिंहानंद सरस्वती और जितेंद्र नारायण त्यागी का साथ नहीं छोड़ेंगे। बाली जी के साथ संगठन के कार्यकर्ता रोहित हाशिया, बाबा कमांडो, नवीन चौहान व आदि लोग मौजूद रहे। अब देखना यह है कि इस अनशन से उत्तराखंड सरकार पर और प्रशासन पर क्या असर पड़ता है। क्या जितेंद्र नारायण त्यागी को छोड़ दिया जाएगा या नहीं, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा।
नहीं, हमारा समर्थन हमेशा है। केवल हमारा समर्थन भारतीय संस्कृति से है। जो राष्ट्रवाद संत हैं उनके साथ हैं हम। जो जो हैं भंडारे खाने वाले, लिफाफे लेने वाले, उन संतों के साथ नहीं है। आज क्यों नहीं अखाड़ा आया? अखाड़े के संत क्यों नहीं आ रहे? क्या बात है? अखाड़ों के संतों के खून ठंडे हो गए? क्यों नहीं आते अखाड़ों के संत? आचार्य मंडलेश्वर हैं, वो लोग आइए, हम लोगों के साथ जुड़िए। हमारे अंदर जो है राष्ट्रवादिता है। हम लोग जो हैं भारत की संस्कृति से प्यार करते हैं, भारत के संस्कार से प्यार करते हैं, गंगा की पवित्रता से प्यार करते हैं, गंगा के व्यक्तित्व से प्यार करते हैं।
जी महाराज जी, जैसे
ये आंदोलन धीमा इसलिए पड़ रहा है कि हिंदुओं के अंदर सहनशीलता अधिक है और उसको जो है अपने धर्म को खिलौना बना रखा है उन्होंने, समझे। वो पांच दफे नमाज करते हैं। आप सा हमारे यहाँ तो प्रातःकाल की जो है गायत्री अलग है, मध्याह्न की गायत्री अलग है, समझे, संध्या की गायत्री और रात्रि रात्रि की गायत्री अलग है। हमारे यहाँ तो भी जो है पांच दफे जो है करना है, अग्निहोत्र करना है। हमारी संस्कृति देखो ना, हम तो मकान रखने के, नींव रखने से पहले हमारे जो है, हमारे बच्चे की नींव रखी जाती है। जिस बच, जो माता पिता अपने बच्चे की नींव रखते हैं, वही बच्चे जो इस देश के लिए मर मिटने की तैयार है। हिंदुस्तान की फौज, मैं कारगिल के युद्ध में गया था, हिंदुस्तान की फौज ने मुझसे एक बात मांगी कि महाराज जी यदि आप कारगिल आएँ, दरास आएँ, बटालिक आएँ, तो आप एक बात हमें दे के जाइए कि हम कोई भी व्यक्ति जो है छाती पर गोली खाएं, पीठ पर गोली नहीं खाएं। ये हिंदुस्तान की फौज की पहचान है। और राष्ट्रवादी हैं, उनकी माँ के खून खून के अंदर उनको दूध जो है, माँ के दूध में उनके जो है जब बेटा शहीद होता है ना, तो हमारी माँ जो है जय हिंद करती है, समझे। उनके बेटे जो है उनकी पत्नी जय हिंद करती है। और किसी के मुसलमान का यदि शहीद होता है वो जय हिंद नहीं करता, वो यूँ करता है, खंडन करते हैं और जमानत के लिए हम तैयार हैं।
महाराज जी आप आगे।
योजना थोड़ी बताई जाती है, ये यदि रण क्षेत्र की योजना बता दी जाए तो हमने अस्त्र शस्त्र तो वो हमारे वैसे ही हो जाएंगे। तो हम तो उसमें एक शर्त है हमारी, जो मुसलमान राष्ट्रवादी हैं, जो भारत माँ की जय बोलते हैं, जो वंदे मातरम बोलते हैं, जो राष्ट्र की मट्टी को अपने माथे पर लगाते हैं, उन्हें को वोट देने का। जो देश के गद्दार हैं, एक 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 जो है जय, उन्होंने जयदेव ने जो है वो तो एक कवि थे, उन्होंने लिखा था, आती है आवाज़ हमें मंदिर मस्जिद गुजारों से, संभल के रहना अपने घर में छुपे हुए गद्दारों से। तो ये जो गद्दार है हमारे देश के, जो राष्ट्रवादी मुसलमान हैं, उसका हम प्यार करते हैं, सम्मान करते हैं, और जो देश के गद्दार हैं हम उनका जो है वोट देने का अधिकार छीनना चाहते हैं।
ऐसे है, हमारा तो गुरु जी के साथ हमेशा समर्थन है। एक कहने की जरूरत नहीं, जब हम आ गए तब समर्थन है, नहीं आए तो समर्थन नहीं, ऐसी बात नहीं है। बाकी अगर आज उनकी बेल नहीं होती तो जितने दिन नहीं बेल होती हम गुरु जी के साथ हम भी धरने पे बैठेंगे, हम भी जो जैसे भी अंजल त्यागेंगे।
अनशन पे बैठेंगे।
पांच बंदे मेरे साथ और हम पांच बंदे होंगे और पांच हजार बंदा मेरा सुबह आएगा, उतने दिन हम यहीं बैठे हैं।
हम्म।
ठीक है गुरु।
प्रशासन की क्या रणनीति आपको लगती है, आप कैसे देखते हैं?
ये देखो, एक जैसे वो त्यागी जी हमारे हिंदू समाज में आए हैं, वो गुरु जी उनको लेके आए हैं। एक उन्होंने गुरु जी पे विश्वास किया, हमारे हिंदुओं पे विश्वास किया उन्होंने, हम उनका विश्वास नहीं तोड़ेंगे। तो ये जो गवर्नमेंट है, सरकारें, ये उनके पीछे कोई ऐसी पावर है जब उनसे डरते हैं कि और ना आए हमारे साथ, और हज़ारों आने के लिए तैयार बैठे हैं, अच्छे अच्छे जो है मतलब, पर ये उनको डराने के लिए उनको डरा रहे हैं जो पीछे और आने वाले उनको डराने के लिए ये इन्होंने किया है।
तो आप नहीं, आप लोग नहीं हटेंगे, समर्थन आपका पूरा रहेगा।
हटेंगे क्या, हम तो आखिर तक चलेंगे। अब हो गए शुरू तो कोई ऐसी बात नहीं, चलो जहाँ तक चलना है
ठीक, ठीक,
जो होगा देखा जाएगा।
देखा जाएगा जो होगा।
ठीक।
जितेंद्र नारायण सिंह त्यागी जी, जो थोड़े दिन पहले तक वसीम रिजवी थे, केवल उनके सम्मान के लिए हम लोग यहाँ बैठे हैं। जैसे ही उनका वो छूट जाएंगे, हम लोग अपना ये अनशन ख़त्म कर देंगे और हम केवल उनके सम्मान के लिए बैठे हुए हैं।
आज की तारीख
पर नहीं आई, लेकिन मुझे लगता है कि आज जमानत हो जानी चाहिए। अगर कोई न्याय है यहाँ पे तो जमानत हो जानी चाहिए। अगर न्यायपालिका काम अपना किसी दबाव के बिना कर रही है, बिना बेईमानी के कर रही है, तो आज उनकी जमानत हो जानी चाहिए, क्योंकि कोई भी उन पर ऐसा चार्ज नहीं है कि उनकी जमानत ना हो।
कहाँ कहाँ से समर्थन?
इससे मिल रहा है। देखिए महाराज जी आए हमें, महाराज जी के आने का मतलब ये है कि हमें संत समाज का प्रचुर मात्र भरपूर मात्रा में समर्थन है। पूरा हिंदू समाज हमारे साथ है, एक दो लोगों को नहीं कहते, लेकिन पूरा हिंदू समाज हमारे साथ है। गैदरिंग का भी हिंदू जो है उस स्तर पे नहीं है जिस स्तर पे मुसलमान काम कर रहे हैं, लेकिन इसमें थोड़ा समय लगेगा, ये भी होगा। अभी तो हिंदू इस्लाम की लड़ाई को अपनी कोई लड़ाई मानता ही नहीं था। आज महाराज जी यहाँ पे आए हमारा समर्थन करने, आप इसे छोटी मोटी बात मत मानिए, ये बहुत बड़ी बात है। महाराज जी हमारे संरक्षक हैं, महाराज जी हमारे सर्वे सर्वा हैं यहाँ पे। महाराज जी का खुद उठ के आश्रम से यहाँ तक आना ये बहुत बड़ी बात है। ये प्रशासन तक भी इसका मैसेज पहुँचेगा, मुसलमानों तक भी इसका मैसेज पहुँचेगा, ये बहुत बड़ी बात है। महाराज जी के खड़े होने का मतलब ये है कि हमने लड़ाई बहुत कुछ जीत ली है। और सिर्फ महाराज जी नहीं, अभी महामंडलेश्वर यति यतीन्द्रानंद जी महाराज जी भी थोड़ी देर पहले हो गए, बहुत सारे अभी यहाँ पे साधु आ रहे हैं लगातार। देखिए अभी हम इतने ऑर्गेनाइज नहीं हैं, लेकिन धीरे धीरे ऑर्गेनाइज हो जाएंगे। अभी हमारे मन में कभी इस्लाम के जिहाद से लड़ने का था ही नहीं। चौदह सौ साल में हम इस्लाम के जिहाद को ठीक तरह से समझे ही नहीं। चौदह सौ साल में हम मोहम्मद को नहीं समझे, कुरान को नहीं समझे। अब समझ रहे हैं तो अब लड़ने की तैयारी कर रहे हैं। संतों ने, जैसे संत सब निर्मल स्वभाव के होते हैं, संतों ने मुसलमानों को ऐसे ही निर्मल स्वभाव का समझ लिया और ये गलती हो गई भाई, ये इस गलती को ही हम भुगत रहे हैं, लेकिन ये गलती सुधार ली जाएगी।
महाराज जी आप जो।
अखाड़े ने हमें हमें लड़ने के लिए महामंडलेश्वर बनाया उन्होंने। हमारे में और क्या खास बात है, हमारे पास पैसा नहीं है, हम कोई अच्छे आदमी नहीं है, हमारी शकल अच्छी नहीं है, हम में ज़्यादा अकल नहीं है। उन्होंने केवल लड़ने के लिए, हम जूना अखाड़े का प्रतिनिधित्व करते हैं, हम लड़ाई में जूना अखाड़े का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं, तो वो हमें कोई ये नहीं कौन आया कौन नहीं आया, ये इंपॉर्टेंट नहीं है। समय अभी लड़ाई कोई, अभी लड़ाई बहुत लंबी लड़ी जानी है। ये लड़ाई अस्तित्व, ये लड़ाई या तो हमारे या उनके ख़त्म होने तक जारी रहेगी, या तो हम खत्म होंगे, सनातन खत्म हो गया, इस्लाम खत्म होगा, दोनों साथ साथ नहीं चल सकते। तो ये लड़ाई को एक तरफ होना ही होगा। तो कुछ अब साथ हैं, कुछ आगे। देखिए ईंधन थोड़ा थोड़ा जलेगा ना, जब भी तो आग बहुत लंबे समय तक चलेगी। अगर सारे एक साथ लड़के मर गए तो फिर कैसे काम चलेगा। तो अभी हम लड़ रहे हैं, फिर और लोग लड़ेंगे। देखिए कमान संभालने के लिए बहुत सारे लोग, आपने इस शहर में हमें अकेले भी बैठा देखा होगा, केवल महाराज जी का आशीर्वाद हुआ करता था। आज तो बहुत सारे संत इकट्ठे हो गए हैं। तो धीरे धीरे लड़ाई बढ़ रही है, लड़ाई छोटी नहीं हो रही, लड़ाई बढ़ रही है। और ये भी इतने इस शहर में आपने मुझे अकेले भी अनशन करते हुए देखा होगा। तो आज इतने सारे लड़के खड़े हुए हैं, नौजवान साथी खड़े हुए हैं, बच्चे खड़े, और सुबह से यहाँ तक हज़ारों लोग आ चुके हैं। वो तो समय थोड़ा ऐसा है कि अब चले गए हैं, सुबह से हज़ारों लोग आए हैं। देखिए हिंदू ऐसा नहीं कि आके घर का काम छोड़कर बैठ जाएगा, लेकिन घंटे के लिए, दो घंटे के लिए बहुत लोग आ रहे हैं।
उत्तराखंड की प्रशासन का कितना सहयोग आपको मिला?
देखिए प्रशासन का कोई सहयोग नहीं है, प्रशासन हमारे जो है, मुझे नहीं लगता प्रशासन हमारा सहयोग कर रहा है, लेकिन वो जो भी कर रहे हैं वो उनका काम है।
हम हम चाहते हैं प्रशासन हमारा।
हाँ, हम चाहते हैं प्रशासन हमारा सहयोग, लेकिन वो जो भी कर रहे हैं ठीक कर रहे हैं। वो अपना काम कर रहे हैं, हम अपना काम कर रहे हैं। उनका काम अपना है देखने का, हमारा काम धर्म के लिए लड़ना और मिट जाना है, हम अपना काम कर रहे हैं।
ठीक, ठीक।
UFT लाइव के लिए बृजेश कुमार की रिपोर्ट।